नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं HDV News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। आज केवल बात होगी कि क्या कांग्रेस पार्टी अपना शून्य समर्थन kejriwal को देने वाली है। क्यों भाई, मैं ऐसा क्यों कह रही हूं? अब आपको मैं पूरा विस्तार इस खबर पर दे देती हूं और इसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार अजय जी। अजय जी, बहुत स्वागत आपका। ये बताइए कि 24 के पहले कांग्रेस पार्टी ने तो kejriwal से पल्ला झाड़ लिया। अब देखिए, जिस तरीके से दिल्ली में सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद केंद्र सरकार अध्यादेश लेकर आई, खास तौर पर अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर, सर इस पर kejriwal के पैर दिल्ली में नहीं टिक रहे हैं। अब Adhir Ranjan Chowdhury ने तीर छोड़ दी है और कह दिया है, लोकसभा में विपक्ष के नेता हैं और देखिए बहुत बड़ा कद रखते हैं, उनके मुंह से ये जो शब्द निकले उस पर आप किस तरीके से देखेंगे? उन्होंने साफ कह दिया है कांग्रेस पार्टी को खत्म करना चाह रही है mamatabanerjee और kejriwal, क्योंकि mamatabanerjee से मंगलवार को kejriwal बंगाल गए थे मुलाकात करने के लिए। सर इतना डर गए हैं अध्यादेश से, क्या कहेंगे?
देखिए, आपको बता रहे हैं, Adhir Ranjan Chowdhury के बारे में बता दें, संसद में अगर सबसे अच्छा कोई सांसद है, इस बार भी उनको इनाम मिलने जा रहा है, जो कि अभी स्क्रीनिंग कमेटी ने उन्हीं को डिसाइड किया और सत्ता पक्ष के लोगों ने, विपक्ष ने, दोनों ने।
हाँ। हम्म। ठीक है।
दूसरी Adhir Ranjan Chowdhury की बात बता रहे हैं कि अगर modi से कोई संसद में ठीक से बहस कर पाया अभी तक, या उनसे ठीक से बहस करने के अलावा modi जी को भी बोलने को चुप कराया है, तो सिर्फ Adhir Ranjan Chowdhury ने।
हम्म। हम्म, हम्म। ठीक है। हम्म। अच्छा।
ये दुर्भाग्य कि पार्लियामेंट में अब उतने अच्छे सांसद नहीं हैं।
हम्म।
मुझे याद है गुलाम नबी आज़ाद भी कभी-कभी बहस करते थे तो modi जी भी उनकी बात सुनते थे।
हम्म। जी बिल्कुल।
जब अटल बिहारी वाजपेयी बहस करते थे तो अटल बिहारी वाजपेयी, अ, से नेहरू जी ने कहा था कि काश अगर मुझे दो अटल मिल जाए, नेहरू जी ने कहा था।
हम्म। हम्म। ठीक है।
ये दो बार प्रधानमंत्री नेहरू जी खड़े हो गए थे अटल जी के भाषण सुनने के लिए।
हम्म।
वो पोजीशन अगर लाई है तो Adhir Ranjan Chowdhury ने।
ठीक है।
Rahul गांधी पूरे लाइफ में पार्लियामेंट में ठीक से बहस कर ही नहीं पाए।
हम्म।
वो कहीं ये चढ़ाने लगते, कहीं वो चढ़ाने लगते।
हम्म।
सोनिया जी के लिए आपको ताज्जुब की बात बता रहे हैं कि एक तोता पाल लीजिए तो हिंदी सीख जाता है, हर बच्चा दो साल का बच्चा सीख जाता है।
हम्म। हम्म।
सोनिया जी इतनी बूढ़ी हो गई, इतनी बड़ी हो गई, हिंदुस्तान में ब्याही, उनका पति वो था, हिंदी बोलता था, सब लोग हम बुद्धे वही वही अध्यक्ष, वो कभी भी पार्लियामेंट में नहीं बोल पाई, हिंदी आज तक नहीं।
हम्म। हम्म। सर मुद्दे पे, मुद्दे पे अध्यादेश और हम्म।
Adhir Ranjan Chowdhury बंगाली हो करके बहुत अच्छी बंगला जानते, बहुत अच्छी असमी जानते, बहुत अच्छी उड़िया जानते, बहुत अच्छी इंग्लिश जानते, बहुत अच्छी हिंदी जानते, दूसरा बहुत अच्छी भोजपुरी जानते हैं, सबसे बड़ी।
हाँ। हम्म।
इन सबके अलावा वहीं पे सोनिया जी को और पार्लियामेंट में आज जो कुछ भी विपक्ष में अगर लीडर है कांग्रेस, आप समझ लीजिए ये पोजीशन है कांग्रेस की, mamatabanerjee चुन चुन करके कांग्रेसियों को वहाँ परेशान किए हैं।
कांग्रेस के लिए कम्युनिस्ट पार्टी लगी रही कि उनका बिजली बिल बढ़ा देना, उनका टेलीफोन का बिल ये वो है, उनका ये करा दीजिए वो करा दीजिए, और ममता पड़ी नहीं।
अच्छा। हम्म। हम्म हम्म
अकेला आदमी संघर्ष कर रहा, अपने दम पे दो सांसद जिता के लाया, अपने दम।
हम्म। मतलब कांग्रेस पार्टी Adhir Ranjan Chowdhury के नेतृत्व से टिकी हुई है।
Adhir Ranjan Chowdhury, ठीक है, इसीलिए उनको बेस्ट सांसद का उधर भी मिला था, बेस्ट सांसद के इधर। अगले ने कहा क्या है, अगले ने ये कहा है कि कांग्रेस को जो ये है ये चौपट कर देंगे, हाँ चौपट कर देंगे, हाँ, ममता, और खत्म कर देंगे।
चौपट कर देंगे kejriwal और ममता मिलकर। क्यों सर?
उसकी हिम्मत देखिए कि उसने कह दिया।
हाँ।
वास्तव में कांग्रेस का अगर सुपड़ा साफ हुआ है, कांग्रेस जो दिल्ली के तख्त पे नहीं आई उसकी वजह थी कि इनसे दिल्ली, पंजाब और हरियाणा या गुजरात ये सब जाना, ये सिर्फ आप पार्टी की वजह से गया।
हम्म। हम्म।
अगर आप पार्टी गुजरात में न लड़ती तो कांग्रेस जीतती।
ठीक है।
अब आपको बताना है दिल्ली में क्या है, जिस समय कांग्रेस रही शीला दीक्षित वगैरह, तो हिंदुस्तान के प्रचार का लगभग 20 परसेंटेज दिल्ली ले जाता है, वो आपको मिल गया प्रोपोगंडा करके।
जी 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 जी। ठीक है। हम्म हम्म हम्म
पंजाब में उनकी गवर्नमेंट बन गई, गोवा में भी कांग्रेस की हार की वजह वही रहे, हिमाचल में भी आप अच्छा लड़ी।
हम्म हम्म हम्म।
अगर आप वोट इनके जोड़ दीजिए तो कांग्रेस, ये हिम्मत उनकी कहने की हुई। दूसरा, mamatabanerjee ने क्या कहा कि भाई कुछ राज्यों में इनको हमसे समझौता करना होगा।
मतलब मुझसे क्यों लड़ रही है कांग्रेस, ममता ने कहा था।
हाँ मुझसे क्यों, हाँ मुझसे क्यों लड़ रही, तो ये चाह रही है mamatabanerjee बंगाल में इनको एक भी सांसद नहीं देंगे, और सब जगह चाह रही मध्य प्रदेश में 5 हमको मिल जाए, दिल्ली में 1-2 मिल जाए, पंजाब में मिल जाए, महाराष्ट्र मिल जाए, वहाँ भी बंगाली हैं।
हाँ हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म।
तो ये चाह रहे हैं कि इसलिए उसने बात ये सही खड़ी कह दी, मगर आपको बता रहा है एक भी कांग्रेस कार्यकर्ता ने अभी तक पूरे देश में उनका समर्थन नहीं किया।
आम आदमी पार्टी का।
कांग्रेस की कार्यकर्ता ने, जो कांग्रेस के लिए उसने कहा कि कांग्रेस, एक भी कांग्रेस, सिर्फ Ajay Maken लगे हुए हैं, बाजवा लगे हुए हैं और संदीप दीक्षित लगे हुए हैं, जबकि पूरे कांग्रेस को इस बात में बगावत कर देनी चाहिए,
हम्म। लेकिन सर देखिए, संदीप, आप जो कह रहे हैं, संदीप दीक्षित जी ने भी कहा कि आला कमान से मैं यही अनुरोध करूंगा, प्रताप सिंह बाजवा ने कहा कि हम समर्थन तो बिल्कुल नहीं देंगे, Ajay Maken ने भी कह दिया।
कह दिया। मगर इन लोगों की पोजीशन ये है कि इन लोगों की चलती नहीं, वहाँ चलती है ऐसे लोगों की जो मॉस लीडर है ही नहीं, चलती है दिग्विजय सिंह की चलती है जो इतने बूढ़े हो गए, चलती है कपिल सिब्बल की चलती है, चक-, चलती है उनकी चलती है चिदम्बरम की चलती है, चलती है एंटोनी की फैमिली की।
हाँ हाँ बिल्कुल। हाँ। हम्म।
ये लोग पब्लिक लीडर कभी नहीं रहे, कभी भी ये लोग पब्लिक लीडर नहीं रहे, इन लोगों की चलती।
अच्छा। हम्म।
और जो उन्होंने कहा, उन्होंने एक इशारा दे दिया, अगर कांग्रेस ने संसद के उसमें ऑर्डिनेंस में अगर विरोध किया और वो आपके झंडे के नीचे गए, ये आपके झंडे के नीचे जाना हो जाएगा।
हाँ।
अगर इनको ऑर्डिनेंस लाना है तो नो कॉन्फिडेंस ले आए कांग्रेस modi के खिलाफ, और पार्लियामेंट में विश्वास प्रस्ताव, वो एक कांग्रेस की इज्जत होगी।
हम्म हम्म।
और इनके झंडे के नीचे आ गए इनके ऑर्डिनेंस के लिए, तो कांग्रेस की पतन के लिए वाटरलू हो जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं।
और अगर कांग्रेस में हिम्मत है तो modi का सब जगह सड़कों पे उतर उतर के विरोध करें और ज़बरदस्त विरोध करें वहाँ पे विश्वास, मगर अगर इनके उसमें गए तो आपको बता रहे हैं बहुत बुरा होगा और आप निश्चित वो बढ़ जाएगी जहाँ जहाँ कांग्रेस ने समझा।
हाँ। हम्म। तो सर लेकिन आपने कहा कि आप बढ़ जाएगी, लेकिन क्या आपको ये लगता है सर कि कांग्रेस पार्टी बखूबी समझ रही है कि ये वोट पर चोट दे रही है? देखिए क्या कह, कह दिया है Adhir Ranjan Chowdhury ने कि ये हमारी वोट पर सेंध लगाने की कोशिश कर रही है, आम आदमी पार्टी के लिए कहा है, तो क्या कहेंगे?
<clears throat> मैडम कांग्रेस कभी नहीं समझ पाई है आज दिन तक।
हाँ।
मैं आपको बताना है कांग्रेस की कमजोरी है।
हाँ।
जब इंदिरा जी देश की प्रधानमंत्री थे तो आपको मैं बहुत छोटी सी बात बता रहा हूँ, कांग्रेस ने कभी भी इस चीज़, उस समय जुल्फ अली खान भुट्टो यहाँ पर आए, बेनज़ीर भुट्टो आए, राजीव गांधी उनसे मिलने गए, राजीव गांधी और संजय गांधी।
हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म।
उसके बाद भुट्टो ने इनको अर्दम में ले लिया, इंदिरा गांधी ने समझौता कर लिया, जीती हुई सारी ज़मीन वापस कर दी।
हम्म। ठीक है।
ये कांग्रेस की, कांग्रेस ने कई जगह ये किया कि तमिलनाडु में जाकर के एमजी रामचंद्रन से समझौता कर लिया, कांग्रेस निपट गई।
हाँ।
यहाँ पे बसपा से कर लिया, सपा से कर लिया और कांग्रेस बिल्कुल निपट गई यूपी में।
हम्म।
हर जगह कांग्रेस ने जो डिसीजन लिए हैं उसमें क्या है, पप्पू पप्पी ने जो है डिसीजन ले लिए। यूपी में क्या हुआ, सिर्फ प्रियंका गांधी और Rahul गांधी ने अखिलेश यादव से समझौता कर लिया। मुलायम सिंह को इतना दुख हुआ, इतना दुख हुआ, मुलायम सिंह ने कहा भी मगर अखिलेश माने नहीं। उसका रिजल्ट रहा कि बुरी तरीके से हार गए है।
बुरी तरीके जी बिल्कुल।
और अखिलेश की उस समय कम विधायक आने की वजह सिर्फ कांग्रेस थी।
हाँ।
और अखिलेश आज ये कहते हैं कि मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी भूल रही जो मैंने इनसे समझौता कर लिया।
तो सर अब जरा दर्शक को ये समझाइए, अनुपात पे मैं बात करूंगी, बहुत अहम सवाल है और मैं चाहूंगी आपकी टिप्पणी इसमें क्या रहेगी। देखिए ये बताइए, कांग्रेस पार्टी ममता को तो समझती है, आम आदमी पार्टी को आप थोड़ी नई पार्टी कह सकते हैं, अब राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल गया है, पंजाब में जीत चुके हैं, यहाँ दिल्ली में कमान संभाले हुए हैं, ऐसे में अनुपातिक रेशियो बताइए, क्या लगता है कि अगर आम आदमी पार्टी कांग्रेस में सेंध लगाने की कोशिश करेगी तो क्या कांग्रेस का पतन निश्चित है? और यह भी बताइए कि अब तक आपको अनुभव के हिसाब से क्या लग रहा है, कितने प्रतिशत वोट पर चोट आम आदमी पार्टी कांग्रेस को दे चुकी है?
हाँ, ये बहुत अच्छी बात पूछे, ये मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने कर लिया।
हाँ। हम्म।
देखिए, अगर आपने ने के उस पर कांग्रेस ने समर्थन कर लिया तो नोट कर लीजिए, जो कांग्रेस का, का वहाँ पे दिल्ली में वोट है, इसमें लगभग सिक्सटी परसेंटेज मतदाता उनसे हट जाएगा, आपकी ओर चला जाएगा और कुछ बीजेपी में चला जाएगा।
हाँ। जी। हाँ। हाँ।
ये नोट कर लीजिए। दूसरी बात, इतना बड़ा वहाँ पे आपके कई लीडर, कांग्रेस के कई लीडर बीजेपी में चले जाएंगे।
हम्म।
आप ये समझ लीजिए, बीजेपी और अमित शाह वगैरह इतने जुगाड़ी हैं कि ये लोग क्या करेंगे, संदीप दीक्षित, बाजवा, इन सबको कुछ ना कुछ पद दे देंगे, वो कर लेंगे।
हम्म। हाँ, हाँ।
पंजाब में यही पोजीशन होगी, पंजाब में कांग्रेस टूटेगी, क्योंकि पंजाब में कांग्रेस अब जान गई कि हम सत्ता से बाहर हो रहे हैं, बीजेपी तोड़ लेगी।
हम्म। बाहर हो चुके हैं। हम्म।
बीजेपी ने उनके कई नेता तोड़ लिए, अमरिंदर सिंह वगैरह तोड़ लिए, हरियाणा में टूट जाएगी, बंगाल में कांग्रेस टूट जाएगी।
हम्म। हम्म।
अगर चौधरी वगैरह बीजेपी में चले गए, अगर बीजेपी का वोट, अगर कांग्रेस का वहाँ पे वोट है, पूरे देश में अगर किसी पार्टी के पूरे देश में हर जगह कार्यकर्ता है तो कांग्रेस के हैं। कांग्रेस देश की रीढ़ है, तो कांग्रेस रीढ़ है पूरे देश में।
हम्म।
इनका कार्यकर्ता अगर टूट के बीजेपी के साथ गया तो आपको बता रहे का बीजेपी बहुत स्ट्रांग हो जाएगी और ये नुकसान होगा और आप आगे बढ़ जाएगी।
स्ट्रांग हो जाएगी जी। अब सर यही बात पे मैं आपसे सवाल करना चाहूंगी, कुछ शब्दों में बस बयां कीजिए। ये बताइए कि देखिए अध्यादेश के खिलाफ कांग्रेस पार्टी अभी दिखाई तो नहीं दे रही है और kejriwal को इस पर जबरदस्त सपोर्ट चाहिए होगा, और अगर छह महीने में अगर केंद्र सरकार विधेयक को पास कर देगी तो इसका मतलब जीत केंद्र सरकार की होगी। अब मेरा अंतिम सवाल आपसे यही है, क्या कांग्रेस के बिना समर्थन के आम आदमी पार्टी केंद्र सरकार को चुनौती दे पाएगी?
देखिए, आम आदमी पार्टी को ये कुछ नहीं, वो सिर्फ प्रोपोगंडा चाहती है। आम आदमी पार्टी जानती है।
हम्म।
मैं आपको बता दूं कि इतने वो लोग प्रोपोगंडा के वो हैं कि उसमें साफ ऑर्डर में था कि केंद्र जिसमें चाहे तो आदेश बना दे, जो स्टेट को मानना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हाँ।
इस बात को लोग बताने को तैयार नहीं।
हाँ।
ये ये बताने को तैयार नहीं कि इन्होंने होटल में रुपया लिए, इन्होंने पंद्रह किलो, इसमें कुछ नहीं कहेंगे।
जी। हम्म।
ये कहेंगे कि हम उनको भारत रत्न मिलना चाहिए। भगत सिंह, भगत सिंह ने देश के लिए शहादत दी थी, तुम चोरी कर रहे थे, बिल्कुल ओपन चोरी कर रहे थे।
हाँ। हम्म। जी।
ये लोग अपराधी हैं, वहाँ पे बंद है।
जी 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 जी। हम्म।
मैं आपको बता रहा हूँ, इसके पहले आपका ये पार्टी का जितना ज़बरदस्त पतन हुआ हिंदुस्तान के इतिहास में किसी का नहीं हुआ।
हम्म। ठीक है।
ये सब जेल जा रहे हैं, इनके ज़्यादा दिन के वो नहीं है राजनीतिक जीवन।
हाँ। हम्म।
और आपको बता रहे इनकी संगत में मान जो है, मान की एक इज्जत है।
हाँ।
मान ईडी के यहाँ गया एक सम्मान के साथ, ये मान को भी बर्बाद कर रहे हैं।
हम्म। ठीक है।
संगत का असर, जो kejriwal इतना बड़ा नेता था, सेकंड अन्ना था, आज वो किस पोजीशन में आ गया कि आज आप समझ लिए अस्तबल में आ गया।
हम्म। ठीक है, ठीक है।
ये पोजीशन हो गई जो अस्तबल में आ गया और उसकी इतनी बुरी पोजीशन हो गई।
हम्म। जी।
और मान की क्या पोजीशन, मान की आज हर जगह उसको लेके जा रहा है, मान को, मान को बेइज्जत करा रहा है।
हम्म। हम्म।
कुल मिलाकर के कांग्रेस के लिए ये आपका ये नहीं होगा और ये सिर्फ अपने लिए कर रहे हैं, और जो भी होगा इसमें नुकसान इन दोनों का है, दोनों का।
ठीक है, दोनों का होगा। ठीक है, तो सर देखिए जैसा उन्होंने बताया कि कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी धराशायी हो रही है। आपको बता दें एक बार फिर से, शीश महल पर बेनकाब हुए अरविंद kejriwal, हवाला कांड पर बेनकाब हुए अरविंद kejriwal, शराब कांड पर बुरी फंसी आम आदमी पार्टी अब दर दर भटक रही है। कोई तो समर्थन दे, लेकिन अपने आप को देश का सबसे बड़ा विपक्ष बताने वाली कांग्रेस पार्टी ने दरकिनार कर दिया, कह रही है एक सपोर्ट नहीं, एक समर्थन नहीं, और कहीं ना कहीं mamatabanerjee को भी बेनकाब किया, अरविंद kejriwal को भी कांग्रेस लीडर्स बेनकाब कर रहे हैं। यानी कि अध्यादेश के खिलाफ कांग्रेस पार्टी तो केंद्र के खिलाफ नहीं जाने वाली है। देखने वाली बात होगी। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बड़े बारीकी से आपने सवालों के जवाब को दिया है और दर्शक को समझाया है कि आखिर कांग्रेस के ना सपोर्ट करने से आम आदमी पार्टी को कितना बड़ा झटका इस अध्यादेश के बाद लगेगा। पल पल पर आपको मैं अपडेट देती हुई नजर आऊंगी। बहुत शुक्रिया आपका HDV News से जुड़ने के लिए।